हम लोग बात कर रहे थी बहुतिक भूगोल की बारे में और इसमें आप लोगोंने लाश्ट किलास में देखा होगा कि हम लोगोंने भूकमपपर एक विस्तार से चर्चा की हुई थी आज की इस किलास में में परवत और परवत के निर्मार के बारे में बात करनी है और इस किलास को भी हम लोग विस्तार से ही देखेंगे और ये सभी किलासे आपकी UPSP और State VCS को ध्यान में रखते हुए कबर की जा रहे हैं तो अगर आप लोग किसी भी एकजाम की तैयारी करते हैं और उसमें अगर भूतिक भूगोल से आपकी परिच्छाओं में कुश्चन्स आते हैं तो यसे सभी किलासे आप लोगों के लिए भी महत्पूर्ण हो सकती हैं और इसके लिए एक सेपरेट पेलेलिस्ट सूची बन को मिलेंगी भूगोल की भी देखने को मिलेंगी समीधान की भी देखने को मिलेंगी अर्दव्यवस्ता की भी देखने को मिलेंगी और विज्ञान की भी आप लोगों को देखने को मिलेंगी आप लोग तीन सब्द काफी चर्चा में सुनते होंगे एक आप देखते हैं कि परवत सुनते हैं, पहाडी सुनते हैं, और पठार सुनते हैं, इन तीनों में अंतर क्या है, ये आप देखें, पहाड की आकर्टी है, ये किसकी है, परवत की आकर्टी है, ये आप देखें, ये पहाडी हो गई, और ये आप देखेंगे, पठार आप लोगों को दिखाई दे इससे उँचे उठे हुए भाग को आप लोग क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, परवत कहते हैं, यह काफी उचे होते हैं, क्यासे होते हैं, काफी उचे होते हैं, लेकिन जो पहाडियां आप लोग देखते हैं, यह परवतों से बहुत छोटी होती हैं, और सामन का आप लोग और पहाडी की जलवाई। आसपाच के छेतरों की अनुसार होती है। और आप देखते हैं इन पहाडीयों पर कई बस्तिया भी लोग भी रहते हैं। यहां जीब जन्तुवा भी बहुत सारे पाए जाते हैं, ठीक है, अब बात आती है पठार की, कि पठार क्या होता है, तो आप देखेंगे इस तरह का पठार, जो आप देखते हैं कि भू सताय से उपर उठा हुआ है, लेकिन आप देखें, नोखीला है, इस तरह से आप देख देखेंगे, फैला हुआ होगा, इस ही को आप लोग पठार कहते हैं, वहीं अगर आप लोग परवत की बात करें, तो देखें, उठा हुआ भाग दिखाई दे रहा है, यहां भी आप देखें, पहाडियां भी छोटी छोटी उठाई दे रही हैं, लेकिन पहाडियां परव लून, लुन, सान, हिमालय के बारे में पढ़ते हैं, great dividing, Krange के बारे में आप लोग पढ़ते हैं, तो आपके आसपास चो पहाड़, छोटी-चोटी पहाड़िया होती हैं उसे परवत महा कर, मत कहा करिएगा, वो चोटी-चोटी पहाड़ियां है, परवत अलगी ही होते हैं, परवत का उधारान आप लोग हिमालय देख सकते हैं या रौकी देख सकते हैं या एंडीच परवत देख सकते हैं और आप देखें मोड़दार परवत आप लोग पढ़ते हैं ज्वालाव की परवत पढ़ते हैं ब्रहंस परवत पढ़ते हैं आप सिष्टित परवत पढ़ते अधिक देखने को मिलेगी कहने का मतलब ए है कि जो हमारी पितवी है इस पे परवतों की पिकार की बात हो रही है तो सबसे जान्दा बलित परवत आप लोगों को देखने को मिलेगी कुछ अन परवत भी बलित परवंद के रूम में देखने को मिलेगी घरशित परवत, आउसिष्ट परवत और पहले ये बलित परवत थे कलांतर में कटाओ की पईडाम स्वरूप इनका रूप परिवर्तित हो गया और जिससे बलित परवतों का महत और अधिक बढ़ गया और इसके अलावा बिलोग परवत अध्वा आउरोधी परवत को पिठक रूप से निर्मित बताया जाता है और बास्तों में ये परवत भी बलन किरिया द्वारा निर्मित हुआ है बलन यानि की दबाओ के कारण और मोडों में बलन होने से मोडे पढ़ने लगती है और इस पेकार परोग चुरूप से बिलोग परवत भी बलन परवत की सैनी में आते हैं और इन परवतों के अत्रिक्त अन कई परवत पाये जाते हैं परंतु इनका विस्समत नहीं होता है और यही कारण ही कि अधिकांस बिद्वान के बल बलित परवतों की उत्पत्ती की ब्याक्या की ए, अनेक बलत परवत ऐसे हैं, जिनका रोप का अभी बिक्रित नहीं हुआ है, और इनको युवा बलित परवत की संग्या प्रिदान की जाती है, एक बार आप लोग इस्क्रीन उठ जाता है तो उसी की बात होती है कि वह ही परवत हो गया बलित परवत हो गया भूतल पर तीब ढाल बाला उच्च भाग जो कम विस्तित सिखर तल और एवं दूर से द्रसमान है उसे परवत कहा जाता है यह आप लोग किताबी परिभासा भी लिख सकते हैं भूतल का तीब ढाल बाला उच्च भाग जो कम विस्तित सिखर तल एवं दूर से द्रसमान है उसे क्या कहते हैं परवत कहते हैं सैलिस्वरी ने इसपश्ट किया है कि परवत तल के ऐसे पुंझ हैं जो अपनी आधिक उंचाई से निकट छेत्रों की अपेक्चा अधिक इसपश्ट होते है और उनके सिख तल का विस्तार अधिक नहीं होता है और परवतों की मुख रूप देखें तो सामान दृष्टी से सभी परवत समान दिखाई पड़ते हैं परवत यसा होता है कि यदि सूक्ष निरीक्षन किया जाए तो इनके स्वरूम में भिन्यता इस पर ठोने लगती है परवत कटक, परवत सैनी, परवत सिंखला, परवत तंद, परवत बर्ग, परवत सिखर, परवत समूव आधी रूपों में परवत दिखाई पड़ते हैं और जिन में परयाप्त भेद होता है एक बात और आप लोगों को यहां बता देता हूँ अगर आप लोगों की पास प्रवत की तैयारी कर रहे है तब तो आप मुझे लगता है कि आप लोगों को NCEIT बुक्स पढ़ लेनी चाहिए क्या NCEIT बुक्स पढ़ लेनी चाहिए इसका आप लोगों की यकीनन बहुत फायदा मिलेगा ठीक है तो यह आप लोग याद रखेगा और बलित परवत की बात करें आप देखें बारवार चर्चा हो रही है तो बेपरवत होते हैं जिनका निर्मांद बलन नामा भुगर्वी पिकिरिया के तैयथ होता है पिलेट बिवर्तिनी की सिद्धांत बाद इनके निर्मान के बारी में यह अब माना जाता है कि भू सन्यतियों में जमा ऐसादों की दो पिलेटों की आपस में करीब आने के कारण दब कर सिकोर्डने और सिल्वटों की ऊपर उठने की रूम में उठने से हुआ है और तरसरी युग में बनी बलित परवद आज सबसी महत्पूर परवद सिंखलाओं में से हैं जैसे आप देखते हैं, एलपस देखते हैं, हमाले देखते हैं, इन्हीं की बात हो रही है अब आप देखें दो पिलेटे हैं इसमें बीच में कुछ आप देख रहे हैं कि बना हुआ है आउसाथ की रूम में अब आप देखें दोनों एक दूसरे के पास आएंगी करीब आएंगी बलन पड़ेगा बीच के हिसे में यह उपर उठ जाएगा तो इसी को तो बलित परवत कह देते हैं उची उची एवं संकीन पहाडियों के करम को परवत कटक की संग्या प्यदान की जाती है और इन पर दबाओ अत्वा अपरतन की किरिया का अधिक प्रवाओ दिखाई पड़ता है और इसी पिकार पहाडों एवं छोटी छोटी पहाड परवतों का सब जब समानंतर रूप से करम विस्तित होता है तब इसे परवत सिंखला की संग्या प्यदान की जाती है और इन में अनेक परवसेनिया सम्मिलित होती हैं कई परवसेनिया मिलकर एक परवत तंत का निर्मान करती हैं परवत तंत में अनेक परवसेनिया होती हैं उनसे मिलकर परवत तंत बनता है और इसमें परवत सेनियों के मद्द विस्तित घाटियां और भिरंस पाई जाती है और जिनके द्वारा ये एक दूसरे से पिथक होती है बास्तों में परवत तंत विस्तित चेत में फहला परवत समू होता है जिसमें बिसाल परवत अधवा अनेक परवत सेनिया आप लोगों को देखने को मिलेंगी इसमें, तो ये भी याद रखिएगा, और आप देखेंगे कि परवतों का एक उच इस्थलखंड जो आसमान रोप से फैला होता है, उसे परवत समुदाय अर्थवा परवत बरक की संग्या पे दान की गए है, और इन इससे इस परश्थ है कि अनेक परवत तंत, सेनिया और सिंखलाय समले होती है इसमें, परवत अथवा पहाडी के सबसे नुकिले भाग, चोटी को परवत सिखर कहते हैं, क्या कहते हैं, परवत सिखर कहते हैं, चोटी कहते हैं, एक तरह से आप देखे यहाँ, यह आप देख सभी पहाडियों में पहाडों में समान नहीं होता है किसी में अतिन्थ नुकिला, सुई, अधवा, सींग की भाती होता है और किसी में गुम्मत की भाती होता है किसी में पैरामिड की भाती आप लोगों को दिखाई देगी चोटी सिखर की बात हो रही है अलग-अलग परवतो निर्माड कारी घटनाओं आदी में अंतर होता है, और फल्सवरू परवतों में विसमता उत्पन होती है, और इसी की आधार पर इनका बरगी करण किया जाता है, और निम्नांकीत बरगी करण पिस्तुत किये गया है नीचे आपको, कहने का सीधा सा मतलब है यह है, कि परवतो की उत्पत्ती, निर्माड, इस्तिती, उचाई, उत्पत्ती काल, अध्वा परवत निर्माड कारी घटनाओं इस सब अलग-अलग होती है, इनमें अंतर पाय जाता है, और इनी विसमताओं की कारण इनका बरगी करण किया गया है, अब आप देखेंगी कि पहला कह रहा है उचाई की अधार पर तो इसमें आप देखेंगे निम्न परवत हो गया, फिर आप देखेंगे रुख चत्वा कम उचे परवत हो गया, फिर आप देखेंगे घरसित परवत हो गया, उचे परवत हो गया, ठीक है, उचाई की अधार पर आप देखेंगे इनका बटवारा हो पर आप देखेंगे इस्तिती के आधार पर अगर आप लोग देखें तो इसमें आप देखेंगे महादवीपी परवत हो गया, महासागरी परवत हो गया, तो इस्तिती के आकार पर हो गया ये, फिर आप देखेंगे निर्माड पिक किरिया के आधार पर अगर आप लोग परवत देखते हैं और निचले परवत विस्ति के प्राचीन परवत हैं जिनका अनच्छादन अपरदन अनवरत हुआ है अब आप देखे कि कहते हैं ना कि पुराने लोग हैं तो वो जुग जाते हैं उनका एक तरह से आप कह सकते हैं कि अपरदन होने लगा है यानि कि बोड कम परतियां कम हो गई है लगग 500 सी 1,000 मीटर की उचाई वाले सभी परवत इस कोटी में रखे जाते हैं तो कौन हो गए निचले अत्वा निम्न परवत हो झाल फिर आप देखेंगे रुक्ष्परवत और इसमें आप देखेंगे रुक्ष्पर बढ़त भी प्राचीन परवत हैं, इनका अपरदन निचले परवत की अपेक्चा कम हुआ है, यानि कि उनसे निचले जो परवत है ना, उनसे कम हुआ है, अपरदन तो हुआ है, लेकिन उनसे कम हुआ है, और बास्तों में जिन परवतों की उचाई एक हजाज से पंदरे सो मीटर की मद्ध होती है, पश्मी घाट परवत सेंडी रावली भारत में और अपलेसियन इवेसे में इस बर्ग के परवतों की पिरमुक वो धारन आप लोगों को देखने को मिलेंगे। फिर आप देखेंगे उचे परवतों में आप लोग देखेंगे क्या देखोगे उचे में उचे परवत में देखेंगे कि 2000 से 9000 मीटर की उचाई है इनकी इनकी उचाई कितनी है? इनकी नाम से ही मुझे लगता है कि इनकी परिभासा आपको समझ में आ रही है इसमें आप देखेंगे रॉकीज हो गया, एंडीज हो गया, आलपस हो गया, हिमाले परवत हो गया, आदी उचे परवत की सेणी में आते हैं और इनको उचाई के अधार पर चार उपबर्गों में भी माठा गया, उचे परवत, मध्य मूचे परवत, अधेक उचे परवत और उचे तम परवत में विवाजित किया जा सकता है, और इह परवत मोरदार परवतों की विष्च दिस्तान थे हैं और इनका विकास अभी चल रहा है, यह आप लोग कह सकते ही हैं, अब यह मदवर्थी भाग में इस्तित परवतों को महादुईपों में इस्तिती के आधार पर इनको दो बर्गों में उप बर्गों में विभाजीत किया जा सकता है तटिय परवत और आंतरिक परवत तटिय परवत की बात करें तो महादीपों के पास में इस्तित महासागरों के समानांत फैले परवतों के तटिये परवत कहा जाता है अब देखे महासागरों के तटपर फैले हुए महादुपों की पास में तो उन्हें आप लोग कह देते हैं पाश्मी घाट एवं पूरवी घाट भारत में देखने को मिलेगा रॉकी अमेरिका में अलफाइन यूरोब में अपलेसियन सायुक्तराज अमेरिका में आदी इनके प्रमों को धारने एटलस अत्वा अलफाइन परवतों को छोड़कर सभी की दिशा उत्तर से दच्छिन आपको देखने को मिलेगी यह आप देखेंगे तटिये की बात हो रही है त गया तो याद रखेगा और फिर आदे हैं अंतर महादीप एपरवत तो महादीपों के आंतरिक भागों में इस्तित्त परवतों को अंतर महादीप एपरवत कहते हैं जैसे हिमालय यूराल बिंद सय्थभोडा आधी परवत इसके उधारन आपको देखने को मिलेंगी अब इन्हें आप लोग क्या कह देते हैं अंतर महादीफिये परवत कह देते हैं दूसरा आप देखेंगे आगे चल कर देखें कि महासागरिये परवत अब महासागरिये परवत क्या है तो सागरिये द्रोणियों तथा महादीफिये मग्न तटों परिस्तित परवतों को महासागरि परवत कह देते हैं और जैसे मौना का ज्वाला मुखी परवत एंडिलियन परवत समू आधी महासागरी परवत हैं और महासागरी परवत ज्वाला मुखी क्रियाओं द्वारा निर्मित माने जाते हैं हवाई दूइप का मौना की ज्वाला मुखी परवत विस्त का सबसे उच अब मानले के लिए कह रहे हैं पिसांद महासागर में आप देखे कोई महादीप पड़ रहा है और उस पर आप देख रहे हैं कि परवत वहां बन जा रहा है तो उनी परवत की बात हुरी है यानि कि महासागरों के अंदर देख रहे हैं आप लो फिर आप देखेंगे कि मौलिक अत्वा बिवर्तिक परवत तो भू बिवर्तिक भू बिवर्तिक भू बिवर्तन अत्वा पिलेट संचलन के द्वारा निर्मेद परवतों को बिवर्तनिक परवत की संग्या पिदान की जाती है जैसे हिमालय हो गया, आलपस हो गया, रौकी हो गया आधी परवत इस एडी में आते हैं यानि कि आप देखें फिलेट चल रही है उनका संचलन हो रहा है उनके द्वारा जो परवत बनते हैं उन्हें बिवर्तिक परवत की संग्या दी जाती है जैसे हिमालय हो गया, आलपस हो गया, रौकी एंडीज हो गया आउसिष्ट अत्वा घरसित परवत अपरदन की आउसिष्टों की रूम में बचे हुए परवतों को घरसित परवत की संग्या दी जाती है अपलेशियन परवत इसका मुख उधारन है और यह परवत अतीत में कई बाज समतल हो चुका है कौँसा अपलेशियन परवत ठीक है यह अवसिष्ट अत्वा घरसित परवत का उधारन है तो इसके बारे में भी आप लोग याद रखेगा इसमें फिर आप देखेंगे क्या देखेंगे इसमें बलित अत्वा मोड़दार परवत इनके बारे में भी देख लीजे तो महादीप पिये अत्वा एक महास्दूई पिये और एक महासागरी पिलेट के संचलन अत्वा टक कराने से उत्पन चेत्रिये सक्तियों से भूसानेतियों में निच्छेप्त मलवा में मोड़े पढ़ने से बलित अत्वा मोड़दार परवतों की उत्पत्ती होती है कहने का ये मतलब है कि दो महादूई पिये अत्वा एक महादूई पिये और एक महासागरी पिलेट है उनका संचलन हो रहा है एक दूसरी की तरफ बढ़ रही है और उनके बीच आप देखेंगे जो मलवा होगा माली ये एक पिलेट है एक पिलेटे हैं ये दोनों एक दूसरी की और जा रही है और आप देखें बीच में मलवा देखने को मिलेगा और उसमें एक तरह से दवाव पड़ेगा न, उसके कारण आप देखी उपर हिस्सा उठेगा, उसी परवत को बलित परवत या मोरदार परवत कह देते हैं और कम घनत वाली पिलेट के नीचे अधिक घनत वाली पिलेट के छेपन होने बैनी ओप मंडल में पहुंचने और पिघलने से निर्मित मलवा का उर्द गामी प्रवाव होता है और फालसरू बिक्सित मोड़दार परवतों का निर्मार देखने को मिलता है हिमाले आलपस, एंडी जरौकी, आदिव परवद मोड़दार परवत के उधारने मोड़दार परवती चित्रों में अन्यान अभी नतियों तथा अपनतियों बिद्धमान होती है इसके अलावा मद्द्पिंड भी पाये जाते हैं और निर्मार पिक्रिया अद्वा बलन सौभाव में अंतर होनी की कारण मोड़दार परवतों को भी दो वरगों में बरगी कीत किया गया है और आप देखे कि आप लोग एक कागज को लीजे आप देखे दोनों तरफ से आप लोग दबाते हैं तो उसमें मोड़ पढ़ जाती है ना उसी तरह से आप लोग देख सकते है साधारन बलित परवत एक जटिल बलख बलित परवत होते हैं वलित परवत और साधारन बलित परवत की अगर हम लोग बात करें अद्वा मोड़दार परवत कहा जाता है और बास्तों में इस पिकार की परवत तभी निर्मित हो सकते हैं जब पिलेट की संचलन में से उत्पन 36 सक्तियां सामान रूप में से दबाव डालती हैं और सोडेल मोडे परती हैं और जिनका उर्द्वाधर विकास होता है वहीं आप देखेंगे कि जब पिलेट संचलन से उत्पन 36 सक्तियां अतिदिक तीब होती हैं तब भूसा नतियों में निच्छिप्त मलबा में अनेमित मोडे परती हैं और मोडों में तोड़े उत्पन हो जाती हैं एक बलन का अर्था दीक बलन का अग्रभाग तूटकर दूसरे बलन पर चला जाता है और जिसे अनेक गिर्वाखंड का निर्माड होता है और साथी साथ अधिक दबाओ की कारण परी बलन बन जाता है और एसी पिकरिया से निर्मेत मोड़दार परवतों को जटिल मोड़दार परवत की संग्या पेदान की जाती है और निर्माड आउधी क पर आप देखेंगे एक आपका अउरोधी अत्वा बिलॉक परवत होता है, कभी-कभी भूप पपड़ी पर तनाव और खिचाओ की सक्तियां कारिकरतने लगती हैं, और इनकी सक्तियों की विद्धी के साथ तनाव बढ़ता जाता है, और पपड़ी कमजोर पड़ जाती है, जिससे भरंस अत्वा दरारों का निर्माड होता है, और फलसरूप भूत तल का कुछ भाग उपर उठ जाता है, अत्वा कुछ भाग नीचे दश जाता है, उचे उठे उठे हुए भाग को आउरोधी अत्वा बिलॉक परवत की संग्या प्रिदान की जाती है, और इसका न पाल लेजे, यह आप लोगों को दिखाई दे रहा है, यह आप लोगों को दिखाई दे रहा है, बीच का भाग दब जाए, यह आप देखें कि एक तरह से यह आप लोग ऐसा भी हो सकता है, कि आप देखेंगे कि आसपास का भाग नीचे दब जाए, उपर का भाग उठे ज जाएगा कुछ भाग नीचे उठ जाएगा सुभावी किसी बात है और उपर उठे ऊपर जो भाग हुग उसे आउरोधी एद्वा बिलॉग परवत की संगया आप लोग दे देंगे क्या कह देंगे बिलॉग परवत कह देंगे इसमें कौन सी बड़ी बात हैं ठीक है आ विले रेंस किंग को जाता है इन्होंने सायुकतराज अमेरिका के ग्रेट बैसेन रेंज की चट्टानों की अध्यन की बाद इसकी संभावना ब्यक्त की थी गिलवर्ट ने इसे भरंसित बिलॉक परवत का की संग्या दी थी और आप देखेंगे इसके पश्चात इस पिकार क परवतों का नामाकरन और रोधी अत्वा बिलॉक परवत किया जाने लगा और बरत्मा समय में इनी नामों के साथ इनका विहत अध्यन किया गया है और बिलॉक परवत की निर्मान की तीन सभावना का पिदर्शन भी किया गया है और इससे इनके निर्मान की समस्याग समाना अधिकांस बिद्वान बिलॉग परवत की उत्पत्ती दो समानंतर भेंसों की मद्द के भाग के आउतलन अध्वा उत्थान तथा भेंसों की पास चेत्रों की आउतलन से होता है और सुईकार किये गए है और इसमें कलेरेंस, किंग, गिलबर्ट, लूडर बैक, डेवेस, उपर उठने की वज़ए से हो तो यह भी कहानी है और इस तरह की कहानी चलती रहती है यह तो मुझे लगता है कि आप लोग भी जानते होंगे और जानते क्या होंगे जानना भी चाहिए मुझे लगता है क्या गरना चाहिए आपको जानना भी चाहिए आंगे चलते हैं हम ल यह आप देखें, बगल की जमीन, जियोंकितेंगों है, उपर आप देखें, उठ गया, तो उसी को आप लोग कह दीजे, इस पर, इस मत के समर्थक नहीं है, अब आप देखें कि कोई भी, कोई भी मत देता है, तो उसके पक्च में भी बहुत सारे लोग होते हैं, उसके बेप परवत का निर्माद दो समानतनर भिरंस की मद्द की उत्थान आउतलन अध्वा इसके पास छित्रों की आउतलन से नहीं होता है। परवत की आउतलन से नहीं होता है। परवत की महादीपों में बिलौक परवतों के उधारन भिद्धमान है। अभू मंदल पर समान अपरदन किरिया मानी जाए। तभी इनके अपरदन सिध्धानत की सत्तेता की संभावना हो सकती है। तो इनों ने जो मत दिया उसके पक्च में यही केवल खड़े हुए है। सभी इसके बिपक्च में हैं। अब आप दिखेंगे एक गुम्मदाकार परवत होता है। पिधवी की अभ्यांतरिक पिक्रिया अत्वा पिलेट संचलन की कारण धरातलिय भाग गुम्मद की भाती ऊपर उठ जाता है। और यह अपने निकट की छित्र से भिन होता। अपने निकट की छित्र से कैसा रहता है। भिन और इसमें आप देखेंगे भिन हो जाता है जिसे गुम्मदाकार परवत की संग्या दी जाती है। अपने लगती है। और अपने लगती है। अपने लगती है। में बरगी कित किया जाता है। जैसे साधारन गुम्मदाकार परवत, जाला मुखी गुम्मद, अत्वालावा गुमद, साल्ट गुम्मद की नाम से आप लोग विभाजित कर देते हैं। उपयुक्त परवतों के अलावा संगीत परवत, जटिल परवत, आउसिष्ट परवत, केलीडूनियन परवत, हस्तीनियन परवत, अलपाइन परवत आधी का भी उल्ले किया जाता है। तो ये भी आप लोग याद रखेगा। आप देखेंगे घटनाओ के अनुसार, इसमें केलोडियन परवत, हरसीनियन परवत, हरसीनियन परवत में आप देखेंगे आर्मो, रिकन परवत, लोरीसियन परवत, अलपाइन परवत आपको देखाने को मिलेगा। ये भी आप लोग याद रखेगा इनके बारे में ये बलित परवतों की उत्पत्ती भूसानितियों से हुई है ये क्या है ये आप देखेंगे कि दीकाल की सरवेक्षनों के अनुसार ये विचार बेक्ट किया जाता है कि उचे भाग अतीत में एक लंबे समय तक समुद्ध की रूम में थे और इन चटानों में छेचली समुद्धरों में पाए जाने बाले सभी तत्य विद्धवान थे और बलित परवतों की उत्पत्ती भूसानितियों से हुई है और इस पेकार का विचावर हाल और डाना के पूर के विद्धवानों ने भी पिस्तुत किया है और इन बिद्वानों ने किसी भी किसी सिध्धानत परिकल्पना को आधार नहीं माना है और फालसरूप इनके भूसानती सिध्धानत को मानता प्राप्त नहीं उपाई है सीधी सी बात आप लोग याद रखेगा कई बहुत एक बिज्ञानी है जो अपने अपने हिसाब से आप घर परिवार में होते हैं तो कोई भी बात होती ही तो आप कहते हैं नहीं ऐसे तरह इसे हुआ होगा फर आप देखे दूसरा आपके बिरोध में खड़ा हो जाता है पुछ लोग आपके सहमर्थन में आ जाते हैं तो उन्हीं सब की बात हो रही है सामानता भुसानती, सिध्धांत इस्तत को लक्षित करता है कि बलित परवतों की चटाने परवतों की रूम में छिछली समद्रों में दीकाल तक बनती रही है और भोगली के रियाओं में दीकाल लाखों बरसका होता है और फलसरूप इनका प्रयोग नहीं किया जाता है, केबल विचारों और तरकों द्वारा अधिन किया जाता है, किसी भी सिध्धान्थ को समझने के लिए स्वयम सिध्धा, स्वयम सिध्धों, अत्वा पूर सिध्धों को समझना आवसक होता है, और इस सिध्धान्थ में भू भू अभी नतियां ये भी आप लोग देखिए क्या भू अभी नतियां भू अभी नतियां लंबे सक्रे अतवा उतले जलिये गरत हैं और जिसमें आवसादी करन तथा आउतलन होता रहता है। और इसमें आप देखेंगे कि विवर्तनिक किरियाओं के काल्म भू अब नेतियाओं की स्थिति, आकार एवं विस्तारों परिवरतन, इनकी गती से इलता, भू विज्ञानिक इतिहास के कई एवों से घुजरना, दो देड़ भू खंडों के मद्द, इस्थित होना आदी आप लोगों ने पड़ा होगा, पिलेट थेरी, महादुपी विस्तापन सिद्धान, पॉली का रेडियो सक्कृता सिद्धान, हॉम्स का संभन तरंग सिद्धान, जैफ्रीज का संकुचल सिद्धान, ये सब भी आप देखे परवतों के निर्माण में सिद्धान दिये गय कहा गया है, तो इनके नाम भी याद रखिएगा, हाल तथा डाना की संक्रपना, ये क्या है आप देखेंगे, इनों ने भू अविन्यती एबं बलित परवतों की भी घनित संबंद बताया है, और इनके अंसार बलित परवतों की सेलों का निच्छेब उतले सागरों में हु और डाना ने इनी लंबे सक्रे उतले और नियंतर धसे हुए सागरों को भू अविन्यतीर नाम दिया है, हौक के अनुसार रोकी यूराल टैथिस, टैथिल और परीपिसांद भू अविन्यतियां की किनारेओं पर सागरों का अतिकर्मड बनिर्वरतन होने से आउसादों का निच्छेब माना जाता है, किनारों पर मोटे और मद्द में सूक्ष, पदार्थ का आप देखेंगे इसमें, पदार्थ का निच्छेब माना है, और भू अविन्यती की किनारों की ओर से दबाव पढ़ने पर तल चट में बलन पढ़ते हैं, और इनी से बलन परवदों का निर्माण होता है, और इनके अमसार भू अविन्यती में तल चटों का जिमाओ, तली गिद्धासाओ, पार्स की दबाओ, और बलन किरिया का चक्र पूरा होना आवसक नहीं है, अब आद देखें भू अभिन्यतियां, हाल ए अठारे सो उन सट डाना, अठारे सो तेहतर में भू अभिन्यतियां एवं बलिप परवतों में सम्मंद, हौक अतिकिर्माण निर्वरतन, एवांस तल चटिय आउतलन, भू अभिन्यति के पिरकाद देखें तो एकल भू अभिन्यति, अतिधिक लंबे और सकरे गर्थ, बहूल भू अभिन्यति, अधिक चोड़े सागरी इच्छिति की बात हो रही है, और मद्य भू अभिन्यति, अधिक लंबे सकरे गती सील सागर, भू अभिन्यति एवं परवन निर्वाण का सम्मंद, तो भू अभिन्यति अवस्था, तलचट जमाओ, परवन निर्वाण की अवस्था, जमाओ से तली का जसना, विकास की अ अवस्थाओं बिवस्था किया गया है, और भू अभिन्यति अवस्था, इस अवस्था में भू अभिन्यति का निर्वाण होता है, और नदियां उच्छ भागों का अपरदित तलचट इसमें 31 करने लगती है, और तलचट के बाहर से भू अभिन्यति की तली धसने लगती नेच्छेपन चलता रहता है और तल्षट की हजारों मीटर गहरी परते भू अभिनिती में जमा हो जाती है। बलन बलित परवतों की निर्माण में साहिक होती है। भू अविनिती सक्री हो जाती है। और अधिदिक बलन एवं संपीडन के कारण जटिल परिवहन अथवा गीवा खंड की रचना होती है। कभी कभी ज्वाला मुखिये क्रियाएं भी होती है। परवतों का बरवतों का बरवतों की अधिकता की कारण समस्तितिक समाय जटिल बिगड़ जाता है। परवत पुना ऊपर उठने लगते हैं। और भू सनती में मलबा का निच्छे वो तली का धसा उपलुक देख रहे होंगे। देखिए। परवत देखें तो धरातल पर 600 मीटर से अधिक उचे भाग परवत कहलाते हैं। ये आप देखें सावन पर्युआसा है। परवत, तटीय अत्वा, तटीय परवत और आंत्रिक परवत आपको दिखाने को मिलेंगे। अत्रिक परवत आपको दिखाने को मिलेंगे। अपनिति कीकुल टीन अवस्था ओती हैं परवद निर्मार्ट अवस्था विकास की अवस्था तो यह परवद और परवद निर्मार्ड की कहाणी होगी, अधायी 커뷰 ओवर विस्ताज से मुक्ष पर इक्षा में पहुंचेंगे, और इस सिद्धान भी आप को बताया जो उन्हें के बारे में भी याद रखेगा पूछ लेता है कई बार, कोबर का भूसर, निती सिद्धान पिलेट तेओरी, महादुई फीव स्थापन सिद्धान, पॉली का रेडियो सक्रियेट सिद्धान, हॉम्स का संभन संकुचं सिद्धान, यह सभी आपने देखाया है, ठीक है, चलिए तो आपका कोई सबाल हो, सुझा हो, तो आप लोग जरूर देजेगा, अंगली किलास में हम लोग मैदान के बारे में पढ़ेंगे बहुतिक भूगल में आप लोग मैदान पढ़ते हैं न मैदान किसे कहते हैं उसी पर हम लोग विस्तार से चर्चा एक करेंगे, ठीक है?